एपिसोड की शुरुआत में हम देखते हैं कि किन फैमिली के सारे लोग डिनर कर रहे होते हैं। तभी किन युआन जैंग के आगे से सारी डिशेस उठवा कर अपने आगे रखवा लेता है, जिस पर जैंग गुस्से से आग बबूला हो जाता है, पर किन युआन का कुछ भी नहीं बिगाड़ पाता। ये देखकर लॉर्ड किन हंसते हैं और किन युआन से कहते हैं कि लगता है कि अब तुम खुद को डिफेंड करना सीख गए हो, मैं अब बूढ़ा हो चुका हूँ, इसीलिए आज से किन फैमिली की सारी ज़िम्मेदारी मैं तुम्हें सौंपता हूँ। उनकी ये बात सुनकर जैंग को और भी गुस्सा आता है। किन फैमिली की मेड जाकर ये बात लेडी सेंग को बताती है, जिसे सुनकर वो भी भड़क उठती हैं और कहती है कि एक रात में ऐसा क्या हो गया जो कि अपाहिज बंदा तीर से तलवार बन गया। जैंग उससे डरने लगा और लॉर्ड किन ने पूरी प्रॉपर्टी उसे सौंप दी। वो डिसाइड करती है कि वो खुद उससे मिलने जाएँगी। नेक्स्ट मॉर्निंग वो अपनी बेटी के साथ किन युआन से मिलने किन मैंसन पहुंचती हैं। वहां पहुंचकर वो किन युआन को बताती है कि शादी की रात ब्राइड एक्सचेंज हो गई थी, जो लड़की तुम्हारी बीवी बनकर आई है वो एक फ्रॉड लड़की है जो तुम्हें धोखा दे रही है। इस पर किन युआन लियान से पूछता है कि क्या तुमने मुझसे झूठ बोला है? लियान कहती है कि मैं ऐसा क्यों करूंगी। इस पर किन युआन लेडी सेंग के एक सर्वेंट को चाकू फेंक कर मारता है, जिस पर दोनों माँ बेटी डर के मारे कोने में जा खड़ी होती हैं। किन युआन कहता है कि मुझे झूठ से सख्त नफरत है, जब भी कोई मेरे सामने झूठ बोलता है तो मेरा दिमाग घूम जाता है और उसे मैं बिल्कुल नहीं छोड़ता। वो दोनों माँ बेटी और मेड से लियान की तरफ इशारा करके पूछता है कि ये कौन है। इस पर तीनों डर के मारे एक साथ कहती है कि ये तुम्हारी वाइफ है। ये सब देखकर लियान को बड़ा मजा आता है। नेक्स्ट सीन में किन फैमिली का सबसे बड़ा बेटा किनजी किन युआन से मिलने आता है, जो कि एक मिलिट्री ऑफिसर था। यहाँ जैक भी मौजूद होता है। किन युआन अपने दोनों भाइयों के साथ एक गन गेम खेलता है, जिसमें जब वो अपने और एल्डर ब्रदर की तरफ गन पॉइंट करके शूट करता है तो गोली नहीं चलती, पर जब वो जैंग की तरफ गन पॉइंट करके शूट करता है तो गोली चल जाती है। पर जैंग टाइम पर किन युआन की गन को हटा देता है, जिससे उसकी जान तो बच जाती है, पर वो बिल्कुल बौखला जाता है। एल्डर ब्रदर ये देखकर मुस्कुराते हैं क्योंकि उन्होंने हमेशा किन युआन को जैंग के हाथों बुली होते देखा था। ये पहली बार था जब किन युआन उल्टा जैंग को डरा रहा था। इसके बाद सीन शिफ्ट होता है जहां लियान और किन युआन अपने रूम में होते हैं। लियान उससे पूछती है कि तुम कौन हो? किन युआन कहता है कि मैं कौन हूँ ये बात मैटर नहीं करती, तुम बस ये जान लो कि मैं रियल किन युआन नहीं हूँ और ना ही तुम किन युआन की बीवी हो, इसीलिए तुम बस ये समझ लो कि हम दोनों बस एक दूसरे के लिए ही बने हैं। इस पर लियान उसे उंगली दिखाते हुए कहती है कि अच्छा अगर ऐसी बात है तो फिर तुम मेरे फोन को ढूंढने में मेरी हेल्प करो, वरना मैं सबको बता दूंगी कि तुम रियल किन युआन नहीं हो।
इस पर वो उसे अपनी ओर खींचता है और कहता है कि मुझे कोई उंगली दिखाए तो मुझे बहुत गुस्सा आता है, पर तुम मेरे लवर हो, इसीलिए मैं तुम्हें छोड़ रहा हूँ। इतने में वहाँ किन युआन का असिस्टेंट आ जाता है और उसे बताता है कि एल्डर ब्रदर ने घर में एक पार्टी रखी है जिसमें चेन फैमिली के लोग भी आने वाले हैं। ये सुनकर किन युआन को सोचने लगता है। नेक्स्ट सीन में वो लियान के साथ पार्टी में जाता है। यहाँ लेडी सिंह भी अपनी बेटी के साथ मौजूद होती हैं। लेडी सिंह अपनी बेटी की यहाँ बढ़ा चढ़ाकर तारीफें कर रही होती हैं, जिस पर किन युआन माँ बेटी को सबक सिखाने के लिए नियान सिंह को वाइन पीने के लिए ऑफर करता है। नियान सिंह अपनी माँ के कहने पर जाकर वाइन पीने लगती है। ये देखकर हमारी लियान जेलस फील करती है और नियान सिंह के आगे से उठाकर बची हुई सारी वाइन पीकर वहां से दूर चली जाती है। एक वाइन के काउंटर पर पहुंचकर वो गुस्से में और भी ज्यादा ड्रिंक करने लगती है। तभी एक ब्रोकली जैसा दिखने वाला बंदा वहां आता है और उसे छेड़ने लगता है, तो लियान उसे एक जोरदार थप्पड़ जड़ देती है। ये देखकर किन युआन को बड़ा मजा आता है, पर तभी वो बंदा भी लियान को मारने के लिए अपना हाथ उठाता है, पर तभी वहाँ चेंग मुफान आ जाता है और लियान को अपने साथ लेकर चला जाता है। लियान जो कि किन युआन पर काफी गुस्सा थी, वो भी उसके साथ चली जाती है। उसे जाता हुआ किन युआन भी देखता है। ज्यादा ड्रिंक पीने की वजह से नियान सिंह भी नशे में आकर गिरने लगती है, पर किन युआन उसे संभालता नहीं। वो कहता है कि चाहे तुम कितनी भी साजिश कर लो, पर तुम अब किन फैमिली में शामिल नहीं हो पाओगी। इधर रास्ते में चेन मुफान लियान के साथ बदतमीजी करने लगता है, तो लियान उसे भी एक थप्पड़ जड़कर कार से उतर जाती है और वापस किन मैंसन चली जाती है। इधर किन युआन चेन मुफान के बड़े भाई के पास जाता है और उसके सामने उसका बैंक खरीदने का ऑफर करता है। चेन लियोंग अपने बैंक की कीमत पाँच मिलियन बताता है, जिसे देने के लिए किन युआन एग्री हो जाता है। तो चेन लियोंग उसके लाए हुए पेपर्स पर सिग्नेचर कर देता है। सिग्नेचर हो जाने के बाद किन युआन उसे बताता है कि मेरे पास कैश नहीं है। इस पर चेन लियोंग लाइक मेरा बैंक खरीदने क्या तुम अपना मुंह लेकर आए थे? किन युआन उसे बताता है कि तुम्हारा भाई मेरे घर से एक लड़की लेकर गया है, पाँच मिलियन के बदले अगर तुम उसे शादी करना चाहते हो तो ठीक है, वरना मैं पुलिस को बुलाता हूँ। ये सुनकर चेन लियोंग तुरंत मान जाता है और जल्दी जल्दी घर जाकर शादी की तैयारियां करने लगता है। चेन मुफान को जब इस बारे में पता चलता है तो वो भी हैरान रह जाता है, क्योंकि वो भी लियान को पसंद करने लगा था। इधर घर पहुंचकर किन युआन लियान को डरा धमकाकर एक बार फिर से ब्राइडल ड्रेस में चेंग लियोंग के मैंसन भेज देता है। इधर चेन मुफान कुछ टोना टोटका करके अपनी फैमिली के घोस्ट को बुलाता है, जो कि ऑब्वियसली गोल्डन मास्क वाला बंदा होता है। वो उसे हेल्प मांगता है, पर मास्क वाला बंदा उसे लात मारकर ये कहकर भगा देता है कि चार एप्पल्स रखकर और चार अगरबत्तियां जलाकर तुम सभी मुझे अपना नौकर नहीं बना सकते। ये सुनकर बेचारा चेन मुफान डर के मारे वहां से भाग जाता है। इधर चेन लियोंग अपने ब्राइडल रूम में लियान के पास आता है और लियान का घूंघट हटाकर मेज पर पड़ी वाइन पीता है। वाइन को पीते ही वो बेहोश होकर नीचे गिर जाता है।
इस मौके का फायदा उठाकर लियान वहां से भागने की कोशिश करती है, पर जैसे ही वो दरवाजा खोलती है उसे सामने किन युआन खड़ा नजर आता है, जिसे देखकर वो डर जाती है। किन युआन उसे वापस से बेड पर ले जाता है। लियान उससे पूछती है कि तुम यहाँ क्यों आए हो। वो उसे बताता है कि मार्शल चेन ली योंग को वॉर के दौरान एक एंशिएंट टॉम मिला था, जहां से वो कुछ चीजें अपने साथ ले आया है जो कि काफी प्रीशियस है, मुझे बस वो चाहिए। इतना कहकर वो उसके साथ इंटीमेट होने की कोशिश करता है तो लियान उसे खुद से दूर करती है। इस पर वो लियान को उसका फोन दिखाता है और कहता है कि बाहर बहुत से लोग मौजूद हैं, तुम यहाँ से नहीं भाग पाओगी। इतना कहकर वो लियान के साथ इंटीमेट होता है, जिसकी रिकॉर्डिंग भी वो लियान के फोन में कर लेता है। बाहर खड़ा चेन मुफान ये समझता है कि लियान के साथ उसका भाई है, ये सोचकर वो काफी ज्यादा जेलस फील करता है। नेक्स्ट मॉर्निंग वो चेन ली योंग से मिलने जाता है और बातों ही बातों में वो उसे मार डालता है। इधर लियान किन युआन के कहने पर टॉम से लाए प्रीशियस आइटम्स को ढूंढ रही होती है। तभी उसे एक रूम नजर आता है, वो उसके अंदर जाने लगती है। तभी वहाँ गोल्डन मास्क वाला बंदा आता है और उसे पकड़ लेता है। लियान उसका मास्क हटाने के लिए अपना हाथ आगे बढ़ाती है, पर वो उसका हाथ पकड़कर अपने दिल पर रख देता है, जिसे लियान जल्दी से हटा लेती है। इस पर वो उस रूम के डोर को ओपन करके वहां से चला जाता है। यही ये पार्ट एंड होता है। तो दोस्तों, अगर आप जानना चाहते हैं कि कहानी में आगे क्या हुआ तो बने रहिए मेरे साथ। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर लीजिए ताकि आपको हमारे आने वाली वीडियोस की इंस्टेंट नोटिफिकेशंस मिलती रहे। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.